ईमानदारी और जुनून की तरह काम करने वाले मोहम्मद शाबिर हुए सेवानिवृत्त। सभी साथियों ने दिया सम्मानपूर्वक विदाई। अपने कार्य को हमेशा जुनून की तरह करने वाले कार्यक्षेत्र में भाईचारे की मिसाल धनपुरी निवासी मोहम्मद शाबिर बीते दिन एसईसीएल सोहागपुर क्षेत्र में अपनी लंबी कुशल सेवा के बाद सेवानिवृत्त हुए। इस मौके पर जहाँ सैकड़ों की संख्या उनके इष्ट मित्रों सहित सगे संबंधियों व रिश्तेदारों ने आगामी जीवन के लिए शुभकामनाएँ प्रेषित किया, वहीं इष्ट मित्रों ने कहा कि मोहम्मद शाबिर एसईसीएल से सेवानिवृत्त हो चुके हैं, लेकिन उनके दिलों में उनका हमेशा राज रहेगा। सभी कामगार मित्रों ने मोहम्मद शाबिर के बारे में बताते हुए कहा कि अपने काम को सच्ची सेवा और लगन से करना उनसे कोई सीखे। उनके अंदर अपने कार्य के प्रति निष्ठा व जुनून देखने लायक था। हमेशा समय पर काम पर आना, निश्चित तय समय तक काम पर रुकने के साथ ही उन्होंने कभी किसी कार्य को नाराज नहीं किया। अपने से छोटे को सिखाने के साथ ही उनसे सीखने का भी प्रयास किया। हमेशा मृदभाषी रहते हुए सकारात्मक सोच के साथ काम करना उनकी पहली प्राथमिकता थी और यही कारण भी था कि वह अधिकारियों के हमेशा चहेते व करीबी थे। गौरतलब है कि मोहम्मद शाबिर एसईसीएल सोहागपुर क्षेत्र के अमलाई ओसीएम में ड्राइवर कम मैकेनिक के पद पर तैनात थे। वहीं सेवानिवृत्त के अवसर पर आयोजित सम्मान समारोह में मोहम्मद शाबिर के बारे में वहाँ मौजूद वरिष्ठ अधिकारियों ने कहा, श्री साबिर अपने कार्यक्षेत्र के कुशल नेतृत्वकर्ता थे। अपने साथ वे साथी कामगारों को भी सदैव सकारात्मक कार्य के लिए सदैव प्रेरित करते थे। अधिकारियों ने कहा कि ऐसे कम ही कर्मचारी होते हैं जिनका कार्य इतना समर्पित होता है। एसईसीएल सदैव उनके कार्यों को याद करेगा और उम्मीद है कि उनके साथी कर्मचारी उनके कार्यों से प्रेरणा लेंगे। सेवानिवृत्त के इस मौके पर मोहम्मद साबिर के घर से दर्जनों वाहनों में सवार होकर सैकड़ों लोग पहले धनपुरी ओसियां पहुँचे, जहाँ उन्होंने अपने साथी कामगारों से मुलाकात की। साथियों ने उनके आगामी जीवन के लिए शुभकामनाएँ प्रेषित करते हुए फूल माला पहनाकर उनका सम्मान किया। इसके बाद परिवार व इष्ट मित्र जन एसईसीएल द्वारा आयोजित तीन नंबर सभागार स्थल पहुँचे, जहाँ महाप्रबंधक पी श्री कृष्णा सहित अन्य आला अधिकारियों द्वारा समस्त सेवानिवृत्त कर्मचारियों को साल, श्रीफल, प्रशस्ति पत्र सहित उपहार देकर सम्मानित किया गया। महाप्रबंधन ने कहा, कोई भी कठिनाई हो सीधे करें संपर्क। इस मौके पर सम्मान समारोह में प्रमुख रूप से मौजूद एसईसीएल सोहागपुर क्षेत्र के महाप्रबंधक पी श्री कृष्णा ने सभी साथियों को सेवानिवृत्त के अवसर की बधाई देते हुए आने वाले जीवन को खुशहाली से जीने की बधाई देते हुए कहा कि आप सबने एसईसीएल में अपने अपने कार्यक्षेत्र में सदैव महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जिसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। आने वाला आप सभी का जीवन पूरी खुशहाली से बीते और जीवन में किसी भी तरह की कठिनाई आए, इसके लिए सभी सजग रहें। सेवानिवृत्त के बाद एक बड़ी राशि आप सभी को मिलेगी, जिसका निवेश सोच समझकर करें ताकि भविष्य में कभी कठिनाई न हो। उन्होंने कहा कि अब परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताने का अवसर है, आने वाला जीवन कैसे आनंदित करें उस पर ध्यान दें।
जीएम ने कहा कि सेवानिवृत्त के बाद कई बार ऐसी शिकायतें आती हैं कि कर्मचारी को उसकी विभिन्न राशियों की प्राप्ति में कठिनाई हो रही है। आगामी कागजी कोरम पूरा करने में तमाम कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में ज़रूरत पड़ने पर वह सीधे उनसे संपर्क कर सकते हैं। जीएम ने सभी सेवानिवृत्त कर्मचारियों से कहा कि एसईसीएल द्वारा सेवा अवधि समाप्त हो जाने के बाद भी चिकित्सा, पेंशन जैसे कई लाभ दिए जाते हैं। अतः सभी कर्मचारी अपने दस्तावेजों की खानापूर्ति जल्द से जल्द कर लें ताकि उन्हें भविष्य में कठिनाई न हो और एसईसीएल की तमाम सुविधाएँ का लाभ उन्हें मिल सके।